हेलो बच्चों, ये जेईई मेन 2024 का क्वेश्चन है, नाइन्थ अप्रैल सेकंड शिफ्ट का। A nucleus at rest disintegrates into two smaller nuclei with their masses in the ratio two is to one. After disintegration they will, they will कैसे, मतलब कैसे मूव करेंगे, क्या उनका होगा डायरेक्शन, इसके बारे में पूछ रहा है, क्या अपोजिट में होंगे या सेम डायरेक्शन में होंगे। तो मान लीजिए यहाँ पर एक अपने पास एक न्यूक्लियस है, ठीक है ना, न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस पहले तो रेस्ट पे है, इसके बाद क्या हुआ, ये दो पार्ट में स्प्लिट हो गया, है ना, दो पार्ट में स्प्लिट हुआ। इसके पास वी वन स्पीड है तो मास मान लीजिए एम वन है, इसके पास वी टू स्पीड है तो मास इसका मान लीजिए एम टू है। अब दोनों मूव करेगा बट किधर करेगा मालूम नहीं है। हाँ, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर, तो खुद ही स्प्लिट हुआ, हम लोगों ने तो कुछ फोर्स लगाया नहीं है, तो यहाँ पर मोमेंटम कंजर्व रहेगा। तो मोमेंटम कंजर्व रहेगा तो before explosion and after explosion का हम लोग कॉन्सेप्ट लगाएँ। तो बिफोर एक्सप्लोजन में क्या होगा कि मोमेंटम यहाँ पर रेस्ट पे है तो ज़ीरो हो जाएगा, तो ज़ीरो हो गया। एंड आफ्टर एक्सप्लोजन में क्या लगाएँगे, M one into V one, ठीक है, वेक्टर फॉर्म में लगा दो, plus M two into V two vector, okay. So अब ये तो ज़ीरो है तो इसको उठा के इधर लेके चले जाइए, ठीक है ना, यहाँ पर, तो यहाँ पे आ जाएगा तो minus M one V one vector is equal to M two V two vector, okay. अब दोनों का जो मास का रेशियो है ना, ये टू इज टू वन है, तो मास का ratio two is to one है, ठीक है। मतलब हम लोग को M one by M two दिया हुआ है, तो M one by M two, ठीक है। अब यहाँ पे काम करें आप, ये चीज़ तो क्लियर हो गया ना, देखो मास, मास का भी नेगेटिव होगा नहीं, मैं आपको एक चीज़ यहाँ क्लियर कर दूँ पहले, मास का भी नेगेटिव होगा नहीं, है ना, तो मास का भी नेगेटिव होगा नहीं यहाँ पर, ओके। तो फिर नेगेटिव डायरेक्शन जो आ रहा है, नेगेटिव साइन जो आ रहा है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वी वन को या वी टू को, मतलब वेलोसिटीज़ को। ये बताना चाह रहा है कि वी वन वी टू आपस में क्या है, एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है, इसलिए नेगेटिव साइन आया है, ठीक है। तो नेगेटिव साइन आया है इसलिए, तो अब आप क्या करें कि अब मैग्नीट्यूड लीजिए, तो यहाँ साइन तो डिसाइड हो गया ना कि भाई नेगेटिव साइन आया है, क्यों, बिकॉज ऑफ दिस, क्योंकि दोनों एक दूसरे का अपोजिट मूव कर रहा है, ठीक है, इसलिए नेगेटिव आया है। तो अब आप मैग्नीट्यूड लेकर के रेशियो देखिए, तो यहाँ से M one by M two is equal to क्या आएगा, V two by V one, ठीक है। तो यहाँ से M one by M two का रेशियो दिया हुआ two is to one is equal to V two by V one, तो यहाँ से V one by V two क्या आ जाएगा, V one by V two आएगा वन बाई टू, तो V one by V two one by two हो गया, एंड अपोजिट डायरेक्शन हो गया, नेगेटिव साइन नहीं बता दिया। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शंस कौन सा करेक्ट होगा, in opposite directions with speed in the ratio of two is to one, नहीं स्पीड का रेशियो तो बच्चों कितना आया one by two, one is to two आ रहा है। तो फोर्थ नंबर देखिए, in the opposite directions with speed in the ratio one is to two respectively, that is option number four is a right answer.